ऑल राइट, फ़िलहाल मैं रांची हूँ, uh, कुछ ज़रूरी काम से आया था। सो बेसिकली कल हम लोगों का एक इवेंट है, बट एक बड़ी अपडेट इसी बीच में आई है, तो I am really sorry कि मैं इसे प्रॉपर स्टूडियो से शूट नहीं कर रहा हूँ। सो बेसिकली बड़ी अपडेट ये है कि HTET की जो वैलिडिटी है वो चेंज कर दी है और वो LIFETIME कर दी है। वो क्यों की है वो समझने वाली बात यह है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे छात्र थे जिन्होंने 2015 में HTET पास कर लिया था और वो लगातार कह रहे थे कि सर जो ये JBT की भर्ती आने वाली है उसमें हम लोग रह जाएंगे, जो TGT की भर्ती आने वाली है सर उसमें हम लोग रह जाएंगे, और जो PGT की अभी करंट वैकेंसी चल रही है उसमें हम लोग रह जाएंगे। सो बेसिकली कुल मिलाकर बात यह है कि इसको वैलिडिटी को LIFETIME करने के पीछे यही एक छोटा सा पॉइंट यही था कि इस बार तो HTET करा नहीं सकते, ठीक है, अभी उतना जल्दी, तो जो पहले जो HTET हुए हैं उनकी वैलिडिटी को हम लोग जो है बेसिकली अप्रूव कर देते हैं। एंड I think 2019 के अगर इतना सरकार ने सोचा है कि वैलिडिटी को LIFETIME कर दे, because इससे सरकार को काफ़ी घाटा होता है। रीज़न बिहाइंड that, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो 2013 के बाद दोबारा जिनको अब इस बार HTET देना था, 2014 के बाद जिनको फिर से HTET देना था, तो वो काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको दोबारा से HTET देना पड़ेगा, मतलब शायद 2015 के बाद से शायद, है ना, तो 7 साल की वैलिडिटी थी पहले। तो ओवरऑल मैं ये कह सकता हूँ कि उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी बड़ी राहत है जिन्होंने पहले कभी HTET का पेपर निकाला हुआ है और वो इस बार की JBT की भर्ती में बैठ पाएंगे। साथ ही बहुत बड़े क्वेश्चंस आपके भी होंगे कि JBT भर्ती कब आएगी। तो JBT भर्ती का मैं आप लोगों को, वैसे तो मैं वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था, मैंने आप लोगों से प्रॉमिस भी किया था कि यार एक बड़ी अपडेट आने दो तभी मैं वीडियो बनाऊंगा, because मुझे वो आता भी नहीं है कि लाइक कुछ भी हुआ नहीं और डेली डेली बैठ कर सोर्सेज के हिसाब से जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, कोई भी सोर्स बता रहे हैं। जब तक मेरे पास इंफॉर्मेशन थी, जहाँ तक थी, मैंने अपने स्टूडेंट्स को बोला कि भैया मेरे पास इंफॉर्मेशन है, अभी मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो मैं बोल रहा हूँ कि फ़िलहाल मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि कब तक नोटिफिकेशन आ जाएगा, बट इतना तय है कि नोटिफिकेशन आना है। TGT का भी आना 8000 भर्तियों का, और PRT की ये 1300-1400 जो भर्तियाँ उसका भी आना है। तो आप लोगों की तैयारी तैयार हो आप लोग, ठीक है। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, we have launched, हमने हरियाणा का अगर आप ऑफलाइन लोकल भी देखोगे तो we have launched one of the best course, right. अभी तक जितने भी छात्रों ने वो बैच लिया है हरियाणा JBT वाला, they are all are happy one, है ना, बहुत खुश हैं वो लोग, they are continue their study, वो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। और आप लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं अपने स्टूडेंट्स से, जिन्होंने क्या इन्होंने पूछ सकते हैं लिख के कि क्या किसी ने Testbook का बैच लिया है। अगर कोई भी ये बोल दे कि हमारा बैच बेकार है या फिर हमारे बैच में कोई इश्यूज़ है, हम लोग सुधारते हैं। पहली कोशिश तो ये रहती है कि स्टूडेंट ने ऐसा फीडबैक दिया क्यों, और अगर फिर भी हमें लगता है कि यार कि ये कमी है तो उसे सुधार करते हैं, और कोशिश ये करते हैं कि स्टूडेंट जब तक हैप्पी ना हो तब तक उस बैच के अंदर सुधार करें। तो आप लोगों के लिए हम लोगों ने बैच लॉन्च कर दिया। किसी को भी बैच चाहिए हो आप मेरे को हाई हरियाणा JBT करके इक्यानवे एक सौ सैंतीस बयासी छः सौ सत्रह इस नंबर पे मैसेज डाल दीजिएगा।
टू बी वेरी फ्रैंक अभी uh, हम लोग थोड़े बिजी हैं, एक इवेंट करना है छोटा सा रांची से, because जे टेट का एक इवेंट है। इसके बाद हरियाणा में नेक्स्ट इवेंट करेंगे हम लोग। इवेंट में हम लोग स्टूडेंट्स को बुलाते हैं, उनसे वार्तालाप करते हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को जानते हैं। और फ़िलहाल झारखंड में हम फ़िलहाल हम लोग, ठीक है। और हम लोग पहुंच रहे हैं वापस दिल्ली पहुंच जाएंगे करीब नौ तारीख को। नौ तारीख को फिर मैं अपडेट दूंगा। उससे पहले मुझे उम्मीद है कि और एक बड़ी अपडेट आपको देखने को मिलेगी टीजीटी वाली, ठीक है। उससे पहले पहले फिर मैं वही बोलूँगा, मैं बोलूँगा नहीं, क्लियर नहीं है भाई लोगों, है ना। लेकिन मेरा जो मतलब मेरे को आइडिया है जो मैं उससे मैं बोल रहा हूँ कि आपको अपडेट देखने को मिल जाएगी जब तक मैं नौ तारीख को पहुँचूँगा। मेहनत करते रहो, और जो कोर्स नहीं ले रहे मैं उनसे भी बोलूँगा कि यार ठीक है कोर्स नहीं ले रहे हो तो एटलीस्ट खुद से पढ़ाई कर लो, because at the end में यही काम आना है दोस्त, है ना। और अब देखो HTET की वैलिडिटी भी LIFETIME हो गई है, तो yes thank you so much, bye bye, ठीक है, thank you everyone.